ओके एलो फ्रेंड कैसे हो आप सब मैं हूँ विशी और आप देख रहें बॉंट टू इन्वेश यूट्यूब चैनल यह दोडने वाला गोड़ा है लॉंग टम में माला माल कर देगा चले जानते कौन सा इस्टो के क्या इसके फंडामेंटर लेवल और क्या इसके टेक्निकल और अभी तक आपने अमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाज में घंटे वाला बटन है उससे जरूर दबा दीजिए जिसको आपको अमारी नॉटिपिशन सबसे प अब इसमें नेट डेप टो इक्विटी रेशियो देख लिजिए रेशियो है अब हम इस कंपनी के वेल्युएषन के बारे में बात कते हैं वेरी एक्सपेंसिव वेल्यूएषन पर हाल फिलाल यह ट्रेड कर रहा है जो बी वेल्यू साथ सो चालिस के उपर होगी यह इसको very expensive valuation पे डालेगा अब हम इसमें P-E ratio देखते है 46.88 की इसकी P-E ratio है V2 EBITDA देखते है 34.10 इसकी V2 EBITDA ratio है ROC देख लीजे कितनी है 1149.72 इसकी ROC है क्या है कि अभी यह नई कंपनी है इसलिए इतनी ज़्याद है लेकिन जैसे आगे-ागे जाएगा यह भी नॉर्मल हो जाएगी ROE देख लीजे 33.12% की इसकी ROE है अब हम इस कंपनी के quarterly result के बारे में बात करते आप इसमें net sales देख लीजे पिछले quarter से इस quarter में इस कंपनी ने 3.68% की एक upset दिखाई है net sales में आप इसमें net profit देख लीजे जिसमें भी 5.66% की upset हमें देखने को मिली है आप इसमें operating profit margin देख लीजे जिसमें भी 5.06% की upset हमें देखने को मिली है अब हम इस कंपनी के annual result के बारे में बात करेंगे जो की एक year to year result होता है आप इसमें net sales देख लीजे 9.02% की upset हमें देखने को मिले पिछले यर से अब इसमें net profit देख लीजे जिसमें भी 30.83% के हमें upset देखने को मिली है आप इसमें operating profit margin देख लीजे जिसमें भी 8.63% के हमें upset देखने को मिली है अब हम इस company के shareholding pattern के बारे में बात कते प्रमोटर के पास 82.71% के holding promoter के पास है आप इसमें FIS देख लीजिए 4.73% holding FIS के पास है आप इसमें mutual fund देख लीजिए 0.92% holding mutual fund के पास है जो इस company में mainly हम देखते कि pledge promoter holding जो की zero है मतलब इस company ने कोई भी अपना stock गिरवी नहीं रखा है चलिए अब जहांते कौन सी एक company है अब तक हम बात करें थे ADFC AMC के बारे में अपनी industry में 7th number पे आता है large cap stock है और एक बड़िया सा dividend पी बेग करता है जो इसका हाउ से हो है ADFC तो एक भरसमन क्या है की company है और आपको भी किसी stock के बारे में क्या है की जानना हो कोई means के analysis करना है तो आप हमें बता सकते हम उस पर क्या के अपनी तरह से detail analysis करेंगे और बाद में एक वीडियो बनाएंगे उसके उपर चलिए अब जानते क्या है इस company के मतलब fundamental तो देख लिए हमने क्या इसके technical level क्या है कि इस level पर हमें बाई करना चाहिए जो अच्छा हो long term के लिए अब हम आ चुक है कि line draw की है वह यह मतलब एक long term है जो यह क्या है कि अभी उसके पास नहीं आये लेकिन in future आ सकता है तो इस line के पास आपको एक त्रीन क्या है कि buying opportunity मिल सकती है लेकिन हाल फिलाल में इसकी बात नहीं करते है जब यह गीरेगा तब हम इसकी बात करेंगी तो अभी क्या है कि थोड़ी दिन पेले मतलब जो horizontal support line थी वहां से यह support लेकर उपर गया तो दोनों लाइन एक पास मिल रही थी तो एक बेहतरिंग buying opportunity थी तो मतलब इतने भी कहीं नहीं चला गया कि आपके IQ उसको लेना छोड़ दो उसके बाद confirmation के बाद एक ही candle बनाई है तो क्या है कि अभी भी आप इसमें buying कर सकते है और last जो इसकी horizontal line थी उसको भी इसने break करके उपर चला गया तो most probably है कि यह आने वाले time में क्या है कि अगर market अच्छा रहा तो यह भी क्या है कि उपर जा सकता है तो अगर आपको क्या एक long term vision है तो आप इसको अपने portfolio में add कर सकते हो और दोस्तों यह video आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज यारो like comment and subscribe कर देना आप like comment करगे तभी तो मैं होसला मिलेगा और ऐसे video लाएंगे जो आपको क्या है कि अच्छे लगे मतलब आपको कुछ knowledge नहीं है तो आपको सीख सकते हो इसमें से तो यारो like comment and subscribe करना बिलकुल मत बूलिएगा चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टक टाग गुडबाई जाई हिन